Friends, welcome back to my channel. तो देखिए, देखते ही मुँह में पानी आ गया ना। जी हाँ, आज मैं बनाने जा रही हूँ chilly garlic noodles, जो कि बच्चों की तो फेवरेट है ही, साथ ही साथ बड़ों को भी बहुत पसंद आती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। तो chilly garlic noodles बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक पतीला रखा है और उसके अंदर मैंने दो लीटर पानी का डाल दिया है अच्छे से इसे बॉयल होने के लिए। तो पानी हमारा थोड़ा जब गर्म हो जाएगा तो इसके अंदर मैं डाल दूँगी एक टेबलस्पून ऑयल और साथ ही साथ एक चम्मच नमक, और इसे हम एक स्पैचुला की मदद से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पानी हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है तो नाव अब मैं इस स्टेज पर इसके अंदर ऐड कर दूँगी noodles. तो इस तरीके से noodles को ऐड करने के बाद हम इसे पानी के अंदर अच्छे से डिप कर देंगे और दो से तीन मिनट इसे बॉयल होने के बाद हम इसे देखिए, मैं दिखाती हूँ, हमारे noodles बिल्कुल बनकर अच्छे से पक चुके हैं। हमें ज़्यादा बॉयल नहीं करना है, ओवर कुक करने पे आपके noodles बहुत मैशी मैशी बन जाएंगे और वो खिले खिले नहीं दिखेंगे। तो नाउ इसके बाद मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई रखा और उसे हीट कर लिया है और इसके अंदर मैंने ऐड कर दिया है दो टेबलस्पून ऑयल। ऑयल जब हमारा थोड़ा गर्म हो जाएगा तो इसके बाद मैं इसके अंदर ऐड कर दूंगी एक चम्मच बारीक चॉप किया हुआ garlic और इसे हम फ्यू सेकेंड्स के लिए सौटे कर लेंगे। हमें garlic को ब्राउन नहीं करना है वरना उसका फ्लेवर नहीं आएगा उभर कर। तो इसके बाद मैं इसके अंदर ऐड कर दूंगी एक मीडियम साइज़ का अनियन और इसे भी हम फ्यू सेकेंड्स के लिए सौटे कर लेंगे जब ये थोड़ा सा ट्रांसलूसेंट सा हो जाए। तो देखिए अनियंस भी हमारे हो चुके हैं। नाउ इस स्टेज पर मैं इसके अंदर ऐड करूंगी एक tablespoon chilli flakes. Chilli flakes डालने के बाद इसके अंदर ऑयल का कलर काफ़ी चेंज होगा और इसके अंदर अच्छे से फ्लेवर्स आएंगे। इसके बाद मैं यहाँ पे डाल दूँगी दो से तीन ग्रीन चिली। आपको अगर ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। इसके बाद मैंने यहाँ पे डाल दिया है कैरेट और साथ ही साथ कैप्सिकम, एक कटोरी कैप्सिकम। आप जितनी ज़्यादा वेजिटेबल्स पसंद करते हैं आप डाल सकते हैं। अगर आपको वेजिटेबल्स नहीं पसंद हैं तो आप सिर्फ अनियंस के साथ भी इसे बना सकते हैं।
और इसे फिर मैंने अच्छे से सौते कर लिया है और यहाँ पे मैंने डाला है दो कटोरी कैबेज। जनरली noodles में मुझे वेजिटेबल्स बहुत पसंद है और काफ़ी ये कलरफुल दिखता है तो काफ़ी अच्छा भी लगता है और खाने में भी टेस्ट इसका काफ़ी अच्छा आता है। तो नाउ यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ एक छोटा चम्मच विनेगर, दो table spoon soya sauce, dark soya sauce और इसे हम एक बार मिक्स कर लेंगे अच्छे तरीके से। उसके बाद मैं यहाँ पे ऐड कर दूँगी एक टेबल spoon भर के टमाटो केचप। उसके बाद मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है एक छोटे चम्मच कुटी हुई काली मिर्च और थोड़ी सी चीनी। चीनी इसलिए मैंने यहाँ पे ऐड किया है, चीनी और विनेगर आप अपने chilly garlic noodles में ज़रूर ऐड करें, इससे इसका टेस्ट तो इन्हेंस होता ही है, साथ में आपके जो noodles हैं वो काफ़ी शाइनी और काफ़ी खिले खिले बनते हैं। तो यहाँ पे अब मैंने ऐड कर दिया है बॉईल किए हुए noodles को और मैं इसे फिर अच्छे तरीके से मिक्स कर लूँगी सारे वेजिटेबल्स एंड सॉसेस के अंदर। तो ये देखिए दोस्तों, लग रहा है ना कितना मस्त सा noodles रेडी होकर तैयार है। आपके मुंह में पानी आ गया। तो देखिए हमारा noodles बनकर बिल्कुल रेडी है। देखिए एक एक noodles इसके काफ़ी खिले खिले बने हैं, बिल्कुल भी चिपचिपे नहीं हैं और ये खाने में बहुत ही टेस्टी और यमी लगते हैं। तो चलिए इसे सर्व करते हैं। तो आज की ये रेसिपी फटाफट से बन जाने वाली chilly garlic noodles की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ इस रेसिपी को शेयर भी करें। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज की रेसिपी को एंजॉय करें और कमेंट सेक्शन में बताएं कि आज की रेसिपी आपको कैसी लगी। तब तक के लिए बाय बाय।